नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना दोस्त अजय कुमार यादव एक बार फिर से हाजिर हूं इतिहास के झरोखे की एक अनोखी दास्तान लेकर, गिरी सुमेल के युद्ध की कहानी लेकर। चलो मित्रों, चलते हैं गिरी सुमेल के मैदान में। उन दिनों भारत के ऊपर अफगान आक्रांता शेरशाह सूरी शासन करता था, तो राजस्थान में मारवाड़ में maldev rathore का शासन था। शेरशाह सूरी वो आक्रांता था जिसने मुगल बादशाह हुमायूं को भारत से बाहर खदेड़ दिया था। शेरशाह सूरी को पता था कि अगर दिल्ली सल्तनत को सुरक्षित करना है तो पहले उसे राजपूताना को फतेह करना होगा। इसी के क्रम में वो अस्सी हजार की विशालकाय सेना लेकर मेड़ता के रास्ते होते हुए सुमेल के मैदान में जा पहुंचा। उधर जब maldev rathore को इस बात का पता चला तो पंद्रह हजार मातृभूमि पर जान गंवाने वाले सैनिकों को लेकर गिरी के मैदान में अपना डेरा जमाया। अस्सी हजार की सेना होते हुए भी शेरशाह सूरी की हिम्मत नहीं पड़ रही थी कि वो मालदेव की सेना के ऊपर आक्रमण करे। आखिरकार उसने छल से काम लिया। उसने सेनापति जैता और कूपा के नाम जाली पत्र तैयार करवाए और राव maldev rathore के खेमे में डलवा दी। पत्रों में यह लिखा था कि जैसे ही कल का युद्ध शुरू होगा तो जैता और कूपा शेरशाह सूरी की तरफ से लड़ेंगे और maldev rathore को पकड़कर शेरशाह सूरी को सौंप देंगे या उसकी हत्या कर देंगे। जब maldev rathore को पत्र मिले तो उसने अपनी आधी सेना के साथ जोधपुर की सुरक्षा के लिए जोधपुर की तरफ कूच कर दिया। पंद्रह हजार में से केवल अब आठ हजार की सेना शेष रह गई थी। उधर जब जैता और कूपा को इस बात का पता चला कि उनके ऊपर राष्ट्रद्रोह का, राष्ट्र से गद्दारी का कलंक लगा है, तो उन्होंने निश्चय किया कि वो इस कलंक को शेरशाह सूरी की सेना के सैनिकों के खून से धोएंगे और इस बात को सिद्ध करेंगे कि वह गद्दार नहीं है। उन्होंने अपने सामंतों की एक मीटिंग तैयार की और दूसरे दिन सुबह शेरशाह सूरी पर आक्रमण करने का निश्चय किया। पांच जनवरी सन पंद्रह सौ चौवालीस की यह सुबह थी जब जैता और कूपा के नेतृत्व में सेना ने सुमेल की तरफ कूच किया। शेरशाह सूरी को लगेगा कि अपनी विशालकाय सेना के दम पर वह शीघ्र ही राजपूत सेना को कुचल देगा, लेकिन आज इरादे कुछ और थे। युद्ध में रणभेरियां बज उठी और युद्ध शुरू हुआ। राजपूत आज तूफान बनकर सेना के ऊपर टूट पड़े और अफगान सेना के सर उड़ने लगे। सुमेल के अंदर जो तालाब था वो पूरा खून से भर गया। जिस प्रकार से आग का एक छोटा सा झोंका जंगल को नष्ट कर देता है, उसी प्रकार से जैता और कूपा के नेतृत्व में अफगान सेना को राजपूती सेना काट रही थी।
युद्ध इतना भयंकर चल रहा था कि शेरशाह सूरी को अपनी आंखों के ऊपर विश्वास नहीं हो रहा था। शेरशाह सूरी के पास 40 तोपें थी, लेकिन वह राजपूतों की तलवारों के आगे आज बेकार सिद्ध हो गई थी। राजपूत सैनिक बस सर उड़ाए जा रहे थे, उड़ाए जा रहे थे। शेरशाह सूरी भय से जड़वत होगा, उसका खून सा जमगा। एक समय तो ऐसा आया कि वो युद्ध भूमि से भागने को भी तैयार होगा। उसने युद्ध भूमि के अंदर ही नमाज को पढ़ना शुरू कर दिया कि हे खुदा मुझ पर रहमत करना, इस युद्ध में फतेह दिलवाना। लेकिन उसकी एक भी तरकीब काम नहीं आ रही थी। पठान सैनिक धीरे धीरे सुस्त पड़ने लगे थे। उसी समय शेरशाह सूरी के रिजर्व दल की भी सेना आ गई और उसका सामना भी राजपूती सेना से हुआ। युद्ध इतना भयंकर हुआ कि दिन ढलता गा, दिन ढलता गा। शेरशाह सूरी को तब विश्वास हुआ जब उसके सेनापति ने खबर दी कि जैता और कूपा युद्ध भूमि में लड़ते हुए मारे गए हैं। तब जाकर के शेरशाह सूरी को विश्वास हुआ। मात्र 8000 की राजपूती सेना ने शेरशाह सूरी के 40,000 सैनिकों को काट दिया और वो युद्ध भूमि केवल लाशों के मैदान के अंदर तब्दील हो गई थी। वहां पर पड़े हुए पत्थर, एक एक पत्थर, एक एक छतरी उन वीरों की शौर्य गाथा को याद दिलाता है। आखिरकार
जैता और कूपा ने सिद्ध कर दिया कि वो सच्चे देशभक्त थे। हम उन सब वीरों को सत सत नमन करते हैं। प्रिय मित्रों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने भाई को इसी प्रकार सपोर्ट करते रहें। जय हिंद, जय भारत।